अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी देसी विलेज स्टाइल bade ka aloo gosht ka salan की रेसिपी, जिसको आप खमीरी रोटी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इस रेसिपी को आज हम बनाने वाले हैं प्रेशर कुकर में झटपट से। सभी को बहुत पसंद आएगी, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस टेस्टी इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो यहाँ हमने लिया है 1 किलो bade ka gosht, अच्छे से हमने इसको क्लीन कर लिया है। अब एक प्रेशर कुकर लेना है और 100 ग्राम हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे, क्योंकि हम ऑथेंटिक विलेज स्टाइल बना रहे हैं ना, तो इसका जो ऑथेंटिक टेस्ट है ना वो सरसों के तेल में ही आएगा। अब तेल को हमने खूब अच्छे से पहले धुएंदार गर्म कर लिया, उसके बाद थोड़ा सा ठंडा होने दिया। उसके बाद यहाँ पर एक बड़े साइज़ का प्याज इस तरह से स्लाइसेस में कट कर कर ये डाल दिया। प्याज़ों को कर लेंगे हम यहाँ पर गोल्डन फ्राई। तो देखिए प्याज हमारे गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम गोश्त, और गोश्त डालने के बाद गोश्त को हमें भूनना है हाई फ्लेम पर 5 मिनट के लिए, ताकि जो इसका कच्चापन है ना, जो इसकी स्मेल होती है ना, वो निकल जाए। तो 5 मिनट हम अच्छे से भून लेंगे। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा, और आपके घर में किस तरह से aloo gosht बनाया जाता है तो प्लीज़ मुझे भी ज़रूर बताइए। अब देखिए यहाँ पर हमने 5 मिनट भून लिया, उसके बाद 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद भी हम इसको 5 मिनट और भूनेंगे। तो देखिए खूब अच्छे से हमने 5 मिनट भून लिया है। हाई फ्लेम पर ही भूनना है, फ्लेम को यहाँ पर लो कर दीजिए। इसमें कुछ पाउडर मसाले जाएंगे, तो यहाँ पर 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लेना है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लेना है, 3 बड़े चम्मच हमने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1.5 टीस्पून नमक ऐड करना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम दही। तो देखिए हाफ कप 100 ग्राम दही ले लीजिएगा, दही ऐड कर देंगे। फ्लेम को हमने लो किया हुआ है, पहले दही अच्छे से मिक्स कर लेंगे लो फ्लेम पर मसालों के साथ। उसके बाद जब इसमें उबाल आ जाएगा हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। तो दही और मसालों को हमने हाई फ्लेम कर कर अच्छे से भून लिया। ये देखिए खूब अच्छे से भून चुका है। तो इसमें ऐड करेंगे गोश्त को गलाने के लिए पानी। तो यहाँ पर मैं देखिए 2 कप पानी ऐड कर रही हूँ, और आप देख लीजिएगा आपका जो गोश्त है ना वो कितना टाइम लेता है गलने के लिए। तो ये bade ka gosht है, प्रेशर कुकर में बना रहे हैं, तो 25 से 30 मिनट में ये गल जाएगा। अब देखिए हमने 2 कप पानी ऐड कर दिया, कवर कर देंगे। एक विसिल आने देना है हमें हाई फ्लेम पर, उसके बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है 25 मिनट के लिए। 25 मिनट बाद यहाँ पर हम खोल कर देखेंगे और देखिए इस कंसिस्टेंसी में आ गया है ये गोश्त। 25 मिनट पकने के बाद यहाँ पर हमने प्रेशर निकाल दिया और खोल लिया। अब यहाँ गोश्त को चेक कर लेते हैं। तो देखिए गोश्त यहाँ पर 80% तक कुक हो चुका है। बाकी हम आलू डालेंगे ना तब ये गल जाएगा, क्योंकि इसमें भी हमें सीटियाँ लगानी है। अब देखिए अच्छे से भून लिया, खूब अच्छे से भून लीजिए गोश्त को, ऑयल अलग हो जाए, मसाले अलग हो जाए, इस तरह से भूनना है। उसके बाद अब इसमें डालेंगे हम आलू। तो हमने 1 किलो गोश्त लिया था, 500 ग्राम आलू लिए हैं और आलूओं को हमने छील लिया, इस तरह से दो दो पीसेज में कट कर लिया। आप जैसे चाहें वैसे कट कर सकते हैं। अब आलूओं को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें ग्रेवी के लिए हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं दो गिलास पानी डाल रही हूँ, परफेक्ट मेजरमेंट है, दो गिलास आप पानी डाल दीजिएगा एक किलोग्राम गोश्त के लिए। और क्योंकि हमें थोड़ी सी पतली ग्रेवी रखनी है, खमीरी रोटी के साथ पतली ग्रेवी बहुत मज़ा आता है इसको खाने में। अब देखिए यहाँ पर हमने इसको मिक्स कर दिया। बस यहाँ पर दो विसिल लेनी है हाई फ्लेम पर। उसके बाद हमें प्रेशर फ्लेम को बंद कर देना है। प्रेशर ऐसे ही हमें रिलीज़ होने देना है, इसका प्रेशर नहीं निकालना है। फ्लेम बंद कर कर ऑटोमेटिकली प्रेशर रिलीज़ होने दीजिए। जब प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा तब यहाँ पर हमने खोल कर देख लिया। तो देखिए ऑयल इस तरह से ऊपर आ जाएगा सारा, अगर आप ऐसे ही प्रेशर में इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद यहाँ पर हमने ऐड कर दिया हाफ टी स्पून Garam Masala Powder, एक से दो मुट्ठी हरे धनिया ऐड कर दीजिए। और रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। अब देखिए बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और ये लीजिए हमारा बेहतरीन सा विलेज स्टाइल देसी aloo gosht बनकर तैयार है। तो बस इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगता है। इस तरह से आप बनाइए, पतला पतला शोरबा होता है और गर्मा गर्म खमीरी रोटी देसी घी लगा के बस आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और विंटर में तो इसका खाने का मज़ा ही अलग है। तो सर्दियाँ आ रही हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए आलू भी अच्छे से कुक हो गए हैं, गोश्त भी अच्छे से गल चुका है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।